दादरी के गौमांस विवाद की गूंज बिहार तक पहुच गई है पहले से ही गर्माई राजनीती में गौमांस ने आग में घी का काम किया है पहले लालू यादों ने गौमांस पर बयान दिया था और अब बिहार बीजेपी खुलकर इसके बैन पर बयान देने लगी है बिजेपी नेता सुशील मोदी ने कहा है कि बिहार में बीजेपी की सरकार बनी तो गौहत्या पर प्रतिबंद लगा हुआ है लेकिन बीजेपी नेताओं का कहना है कि सरकार इस कानून को ठीक से लागू नहीं होने देती सुशील मोधी ने ट्वीटर पर लिखा है कि प्रधान मंत्री नरेंडर मोधी ने सीमा पर तसकरी रोक कर हजारों गायों को कटने से बचाया है बिहार में सरकार बनी तो हम गोहत्या पर प्रतिबंद लगाएंगे बीजेपी गोवंच की रक्षा कर गोपालकों का जीवन उन्नत बनाएगी निउस पॉइंट बेरो